आप सभी को श्री हरिदास घटा छटा नक से कुठे सावर गौर विलास घंप्रगटे और श्रीती को जैजै श्री हरिदास अनन्य निर्पती श्री स्वामी हरिदास जुद्वारा बताए गए अश्टादस सिद्धान्त के आज हम सप्त दस्पत की चर्चा आप लोगों के मद्य हरिदासी असोपासना के माद्यम से करने जा रहे हैं स्री स्वामी जुद्वाराज अपने सत्रवे पद में वैणन करते हैं कि जोलो जीवे तोलो हरी भजरे मन और बात सब बादी गोस चार के हला भला में तु कहा ले गयो लादी माया मद गुन मद जोवन मद भूलयो नगर बिवादी कहीं श्री हरिदास लोव चरपट भयो काहे की लगै खिरादी कि श्री स्वामी जु महाराज अपने पद में वैणित करते हैं कि जोलो जीवे तोलो हरी भजरे मन और बात सब बादी कि हे जीव जब तक तुम अरा जीवन है जब तक तुमारे इस तन में प्राण है तब तक तुम बिहारी बिहारिन का नित्य भजन करो और बात सब बादी की और बात सब बाद की हैं हमें जो जे जनम मिला है जो ये नर्तन मिला है और जब तक इसमें प्राण है जब तक इसमें हमें जीवन प्राप्त है तब तक हम बिहारी बिहारिन का भजन करें क्योंकि हम देखते हैं कि जब हमें भजन करना होता है तो हम उसे कलपर टालते हैं परन्तु संसार की चर्चा में सदयव लगे रहते हैं और बात सब बादी है बात तो सब बात की हैं और आगे बताया कि घोसी चार के हला भला में तू कहा ले गए हो लादी कि जो ये चार दिन का जीवन मिला है जो आपको संसार में आने का उदेश्य है कि आपको बिहारी बिहारिन का नित्य भजन करें और स्री स्वामी जूक के द ऐसी इस्तिती में जो हमारा उद्देश्च ये है परन्तु हम इस चार दिन के जीवन में जो ये हला चला या हला बला अथात जो हलचल मची हुई है संसार में और हम उसमें तैयारी कर रहे हैं कहने का अर्थ कि जब हम संसार में आए तो हम इसलिए आए इसलिए हमें ये नर्तन मिला कि हम भिहारी भिहारिन का भजन कर उस रसरीती को प्राप्त कर पाएं परन्तु हम यहाँ पर ऐसे बसने की तैयारी कर रहे हैं इस पिरकार बस रहे हैं कि मानो हमें सदयव यही रहना हो तो इसलिए स्री स्वामी जु महाराज कहते हैं घोंस चार के हला भला में तु कहा ले गए ओलादी कि तुम इतनी तैयारी जो कर रहे हो संसार में रहके कि तु आउगे भी तो अपने साथ क्या लाद कर ले जाओगे और आगे स्री स्वामी जु महाराज ने वर्णन किया माया मद गुनमद जोवनमद भूले और नगर विवादी कि माया के मद में कि कुछ धन हम अपने परिश्रम से जो एकत्रित करते हैं उसका मद और जो हमें गुन हैं जो हमारे उसे खूबियां है उन पे हम इतना गर्व करते हैं और उस मद में और उसके बाद जो हमारा सरीर का मद है जो सबसे वड़ा एहम है कुछ सरीर के मत को हम ऐसे लिए फिरते हैं कि मानू ये सरीर सदयव हमारे साथ रहने वाला हो और जो नगर के विवाद हैं जो बाद विवाद हैं इसमें हम इतना उलज गई हैं कि बिहारी बिहारिन के श्री चर्णों के आश्रय को छोड़कर बस इस बाद विवाद में लगे रहती है और आगे श्री स्वामी जु महाराज ने वर्णन किया कि कहीं श्री हरिदास लोग चर्पट कि जो जीव को लोग रूपी चर्पटी लगे हुई है जो लालच है काहे की लगे फर्यादी कि वो किस भाव से पुकार करे बै कैसे बिहारी बिहारिन को रिजाए जो सदयव लालच से लिप्त है जो लोग से सदय भर हुआ है ऐसा जीप तो उसे फर्याद की इस्थिती भी नहीं पता कि मैं मांगूं तो आप से क्या मांगूं जब हम बिहारी जुके दर्शन करने जाते हैं तो ऐसी मांग करते हैं संसार की तो स्वामी जुमाराच उसी की कहते हैं कि हमें लोग की चरपटी इतनी अच्छी लगती है तो हमें फर्यात करने भी नहीं आती जबकि रसिक जन कहते हैं कि मैं तुमें देखूं तो देखूं तुम मुझे मत देखना तुमने गर देखा मुझे तो मगरूर हो जाऊंगा मैं मैं अगर चाहूं तो चाहूं तुम मुझे मत चाहाना तुमने गर चाहा मुझे तो मशुहूर हो जाओंगा मैं मैं तुमसे मांगूं तो मांगूं तुम मुझे ना दे देना तुमने गर मुझे को दिया तो तेरा प्रेमी नहीं मजदूर कहलाओंगा मैं जहां रशिक जनों ने ऐसा भाव थाकुर्जी के सामने जाकर रखा कि मैं आपको देखूं भी तो आप मुझे मत देखना और मैं आप से मांगूं भी तो आप मुझे मत देना ऐसा रश को द्वारा विहारी जू से मांग और संसार का जीफ संसार की मांग करता है। इसलिए श्री स्वामी जू महाराज कहते हैं कि भाय काये की लगया फर्यादी कि ऐसे भक्त की फर्याद कैसे बिहारी जी सुविकाल करें जो लोग से लिप्त हैं, उससे संसार की सभी बस्तुंएं तो दे सकते हैं, परंतो नित्य सुक तो सिर्फ स्वामी जू के नाम में और बिहारी बिहारिन के भजन में इसी के साथ नित्ते जपें निरंतर जपें श्री हरिदास श्री हरिदास श्री हरिदास जोलो जीवे तोलो हरी भजीर मन और बात सब वारी ध्योस चारी के हला भला में तू कहा लई गौला दी माया मद गुन मद जोवन मद भूलो नगर बिवादी कहीं श्री हरिदास लोब चरपट भयो काहे की लगे फिरादी जोलो जीवे तोलो हरी भजीर मन और बात सब वारी और बात सब वारी लोवन और बात सब वारी यूलो जीवे तोलो जीवे तोलो हरी बात सब वारी